नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत विकसित होंगे Jharkhand के 20 railway station. Amrit Bharat station योजना इसके तहत देश भर के सैकड़ों रेलवे स्टेशन का आधुनिकीकरण किया जाएगा। 6 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऑनलाइन इसकी आधारशिला रखेंगे। इस योजना में Jharkhand के 20 रेलवे स्टेशन भी शामिल है। बता दें, अमृत भारत स्टेशन योजना से जुड़ने वाले Jharkhand के रेलवे स्टेशनों में कोडरमा, रामगढ़, घाटशिला रेलवे स्टेशन समेत पूर्व मध्य रेलवे के धनबाद मंडल में आने वाले कुल पंद्रह स्टेशन शामिल हैं। इस योजना के तहत चयनित रेलवे स्टेशनों का कायाकल्प कर उन्हें स्मार्ट बनाया जाएगा और सुविधाएं बेहतर की जानी है। इस योजना के तहत यात्रियों को राष्ट्रीय स्तर की सुविधाएं प्रदान की जाएगी। इसमें फ्री वाईफाई, कियोस्क की सुविधाएं शामिल है। इसके अलावा स्टेशन पहुंच मार्ग, सर्कुलेटिंग एरिया, वेटिंग रूम, शौचालय, आवश्यकता अनुसार लिफ्ट या एस्केलेटर, स्थानीय उत्पादकों के लिए कियोस्क की सुविधाएं भी शामिल हैं। पारा शिक्षक रिजल्ट से पहले देख सकते हैं उत्तर पुस्तिका। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा का ओएमआर सीट जारी कर दिया है। राज्य में पहली बार रिजल्ट से पहले किसी परीक्षा का ओएमआर सीट जारी किया गया है। बता दें, परीक्षा में लगभग चालीस हजार से अधिक पारा शिक्षक शामिल हुए थे। जैक द्वारा इस संबंध में जारी पत्र में कहा गया है कि परीक्षा की स्वच्छता व निष्पक्षता को देखते हुए शामिल सभी परीक्षार्थियों को ओएमआर सीट जैक के वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। परीक्षार्थी जैक की website jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर अपनी ओएमआर सीट देख सकते हैं। जैक द्वारा परीक्षा का उत्तर कुंजी भी जारी कर दिया गया है। उत्तर कुंजी भी जैक की वेबसाइट पर उपलब्ध है। परीक्षार्थी उससे अपने उत्तर का मिलान कर सकते हैं। परीक्षार्थी जैक द्वारा जारी उत्तर कुंजी पर अपनी आपत्ति भी दर्ज करा सकते हैं। आपत्ति 9 अगस्त शाम पाँच बजे तक दर्ज कराया जा सकता है। परीक्षार्थी जैक के ईमेल पर भी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। जैक द्वारा स्पष्ट किया गया है कि 9 अगस्त को शाम पाँच बजे के बाद आपत्ति स्वीकार नहीं किया जाएगा। Jharkhand आदिवासी महोत्सव में मिलेंगे पारंपरिक आभूषण। 9 और 10 अगस्त को राजधानी के भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान में Jharkhand आदिवासी महोत्सव 2023 का आयोजन किया जाएगा। महोत्सव में पारंपरिक जनजातीय उत्पाद व आभूषण भी लोगों के लिए उपलब्ध रहेंगे। महोत्सव में पारंपरिक आदिवासी आभूषण और पलास ब्रांड के उत्पादकों को भी स्लॉट लगाए जाएंगे। जेएसएलपीएस के स्लॉट में सखी मंडल की महिलाओं द्वारा निर्मित उत्पाद की प्रदर्शनी और बिक्री की जाएगी। पलास ब्रांड के तहत राज्य भर की ग्रामीण महिलाएं खाद्य और गैर खाद्य उत्पादों के उत्पादन, प्रसंस्करण और विपणन के माध्यम से अपनी आजीविका अर्जित कर रही हैं। वहीं आदिवा ब्रांड के तहत पारंपरिक आभूषणों को बाजार उपलब्ध कराया जा रहा है ताकि आदिवासी पारंपरिक कला एवं संस्कृति लोगों तक पहुंच सके।
Ranchi को सेफ बनाने के लिए शहर के बाहरी इलाकों में तैयार हो रहा सुरक्षा घेरा। राजधानी Ranchi में अपराध पर लगाम लगाने के लिए Ranchi पुलिस हर मुमकिन प्रयास कर रही है। इसी कड़ी में अब Ranchi पुलिस ने आउटर Ranchi को सेफ बनाने के लिए सत्रह पुलिस पोस्ट बनाने का निर्णय लिया है। इसके लिए बाकायदा तैयारियां भी शुरू कर दी गई है और जगह को चिन्हित कर लिया गया है। राजधानी में क्राइम कंट्रोल के लिए शहर के बाहरी भाग में सुरक्षा घेरा तैयार किया जा रहा है। इसके लिए शहर के बाहरी इलाकों में सत्रह स्थानों को चिन्हित किया गया, जहां पुलिस पोस्ट बनाया जाएगा। पोस्ट पर पुलिस की चेकिंग की व्यवस्था 24 घंटे रहेगी। पोस्ट पर तीन या उससे ज़्यादा जवान तैनात रहेंगे। इसके लिए प्लानिंग पूरी कर ली गई है। Ranchi पुलिस ने इस संबंध में प्रस्ताव तैयार कर पुलिस मुख्यालय को भेज दिया है। जैसे ही पुलिस मुख्यालय से इसकी मंजूरी मिलेगी, तुरंत पोस्ट के निर्माण का कार्य भी शुरू कर दिया जाएगा। Jharkhand में हो रही झमाझम बारिश। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने अगले चार से पाँच दिनों के लिए भारत के कई राज्यों में भारी से बहुत भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। दिल्ली, एनसीआर, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में आज भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं आईएमडी ने कहा है कि शनिवार को राष्ट्रीय राजधानी में बारिश हुई और अधिकतम तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो इस मौसम के औसत से एक डिग्री कम है। आईएमडी ने रविवार को दिल्ली में बादल छाए रहने और हल्की बारिश होने का अनुमान भी लगाया है। वहीं मौसम विभाग ने कहा है कि अधिकतम और न्यूनतम तापमान क्रमशः तैंतीस और सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। उत्तराखंड, उत्तरी उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में अगले चार से पाँच दिनों के दौरान अलग अलग स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में भी रविवार से आठ अगस्त तक अलग अलग स्थानों पर बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। धनबाद के निरसा में अज्ञात युवक का मिला शव। धनबाद के निरसा थाना के गोपालगंज स्थित नए भवन निरसा राजकीय पॉलिटेक्निक कॉलेज के पास खेत में अज्ञात युवक का शव मिला है। शव पूरी तरह से सड़ गया था और उसमें कीड़े भी लग गए थे। उस रास्ते से आने जाने वाले लोगों को दुर्गंध मिली तो निरसा पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए धनबाद भेज दिया है और मामले की जांच में जुट गई है। स्थानीय लोगों के अनुसार शव तीन से चार दिन पुराना है। मृतक काले रंग की टी शर्ट पहन रखा है तथा कमर में गमछा बांधा था। एक गमछा गले के नीचे पीठ पर था और एक गमछा शव के कुछ दूरी पर भी मिला है। मृतक के कमर और हाथ में काले रंग का सूता बंधा हुआ था। बुच्चड़खाना जा रहे ट्रक में मिले छत्तीस गोवंश। Jharkhand के गुमला जिला में तस्करी एवं वध करने के लिए ले जा रहे छत्तीस गोवंशीय पशुओं को रायडीह की पुलिस ने ट्रक सहित जब्त कर लिया है। जब्त ट्रक से भाग रहे तीन पशु तस्करों को भी पुलिस ने खदेड़ कर पकड़ लिया है। इस दौरान जांच में दस पशु मृत पाए गए। जानकारी के अनुसार गोवंशीय पशुओं को तस्कर काटने के लिए बुच्चड़खाना ले जा रहे थे। पुलिस ने ट्रक चालक अरमान अंसारी, ग्राम उरुमुरु बारीडीह थाना कुड्डू जिला लोहरदगा, अमन अंसारी ग्राम ख्वाजा गुलजार नगर थाना जिला लोहरदगा, तबरेज खान ग्राम बाजरा थाना नरकोपी को गिरफ्तार किया है। ज्ञात हो कि पिछले एक माह से रायडीह, चैनपुर, कुरुमगढ़, भरनो आदि थाना में भारी मात्रा में गोवंशी पशु जब्त किए जा रहे हैं। चंद्रयान के लिए लॉन्चिंग पैड बनाने वाले एचईसी कर्मी पैसे के लिए हैं मोहताज। एचईसी का उद्घाटन दीपावली के दिन 15 नवंबर उन्नीस को देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। एचईसी अपने जीवन काल के 60 वर्षों में समय समय पर अपनी उपयोगिता साबित करती रही है। मुख्य रूप से देश के औद्योगिकीकरण के क्षेत्र में एचईसी ने अपनी महती भूमिका निभाते हुए बोकारो, दुर्गापुर, भिलाई, राउरकेला और विशाखापट्टनम जैसे बड़े स्टील प्लांटों की स्थापना की है, जिनकी भूमिका आज भी देश में स्टील उत्पादक में सर्वाधिक है। इसके अलावा इसरो के लिए तीन लॉन्चिंग पैड, ईओटी क्रेन के अलावा अन्य उपकरण, पानी जहाज के उपकरण, सेना के लिए माउंटेन गन, बांग्लादेश युद्ध के समय में गन बैरल, टी बहत्तर टैंक के लिए उपकरण, माइनिंग क्षेत्र की विभिन्न क्षमता के सोयल व ड्रैग लाइन का भी निर्माण किया है। वहीं दूसरी ओर वर्तमान में कंपनी के कर्मचारियों का अठारह माह का वेतन बकाया हो गया है। ऐसे में कर्मचारी बच्चों की फीस जमा नहीं कर पा रहे हैं। टेबल टेनिस में लड़कों में रांची व गढ़वा और लड़कियों में पूर्वी सिंहभूम ने मारी बाजी। साहेबगंज टेबल टेनिस एसोसिएशन के तत्वावधान में शनिवार को चांद भैरव इंडोर स्टेडियम में state ranking table tennis championship के दूसरे दिन बालक वर्ग में रांची व गढ़वा तथा बालिका वर्ग में पूर्वी सिंहभूम के खिलाड़ियों ने बेहतरीन खेल से दर्शकों का दिल जीता है। प्रतियोगिता के बालक वर्ग में अंडर ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह तथा उन्नीस, महिला वर्ग में अंडर ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह तथा उन्नीस तथा पुरुष वर्ग के एकल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। मैच का सफल संचालन technical director Sudipto Mukherjee, chief referee Sandeep Saha के नेतृत्व में किया गया। स्थानीय को रोजगार से जोड़ो आंदोलन शुरू। कर्णपुरा खनन विस्थापित विकास समिति के द्वारा बड़का गांव हजारीबाग रोड स्थित तेरह माइल के पास बाहरी वर्करों को हटाओ, स्थानीय को रोजगार में लगाओ आंदोलन शुरू किया गया। इसकी अध्यक्षता समिति के अध्यक्ष फ्यूम अंसारी ने की है। इस दौरान समिति की संरक्षक स्थानीय विधायक अम्बा प्रसाद भी मौके पर मौजूद रही एवं बाहरी वर्करों से भरी बसों को रोका गया। इसकी जांच करने के दौरान विधायक ने यह पाया है कि बसों में दूसरे जिले और राज्यों के कर्मी भरे पड़े थे। इससे विधायक काफ़ी नाराज हुई। इसके बाद विधायक अम्बा प्रसाद ने बाहरी वर्करों से भरी बसों को रोककर सड़क पर ही बैठाकर धरना प्रदर्शन किया।
हजारीबाग रेंज में सबसे अधिक हुई आपराधिक घटनाएँ। Jharkhand के अन्य रेंज की तुलना में हजारीबाग रेंज में सबसे अधिक आपराधिक घटनाएँ हुई है। स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के मुताबिक पिछले एक महीने के दौरान हजारीबाग रेंज में सोलह आपराधिक घटनाएँ हुई है, जबकि रांची रेंज में ग्यारह सौ तेईस, कोल्हान रेंज में छः सौ बहत्तर, बोकारो रेंज में आठ सौ पचासी और पलामू रेंज में छः सौ उनहत्तर और संथाल परगना रेंज में नौ सौ बयासी आपराधिक घटनाएँ हुई है। इन आपराधिक घटनाओं में हत्या, डकैती, लूट, गृह भेदन, चोरी, दंगा, अपरा अपहरण, दुष्कर्म, आर्म्स एक्ट, नक्सल समेत अन्य मामले शामिल हैं। नदी में गिरी यात्रियों से भरी बस में छह की मौत, कई घायल। Jharkhand के गिरिडीह में एक बड़ा हादसा हुआ है। यात्रियों से भरी एक बस अचानक नदी में गिर गई, जिसके बाद छह लोगों की मौत हो गई है। वहीं बीस से ज़्यादा यात्री घायल हैं। जैसे ही बस गिरने की सूचना मिली, जिला प्रशासन मौके पर पहुंचा। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद घायलों को निकालकर अस्पताल में दाखिल कराया गया। घायलों का नजदीकी अस्पताल में इलाज चल रहा है। धन्यवाद।